नमस्कार मित्रों, जैसा कि हम लोग दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर के बीएड फोर्थ सेमेस्टर के प्रथम प्रश्न पत्र शैक्षिक तकनीकी EDUBED-113 के प्रश्नों को देख रहे हैं। इससे पहले हम लोग शैक्षिक तकनीक का अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य, विशेषताएं, प्रकृति और महत्व को देख चुके हैं। आइए आज हम लोग शैक्षिक तकनीक का क्षेत्र पर विचार करेंगे। स्कोप ऑफ Educational Technology, शैक्षिक तकनीक का क्षेत्र इसकी अवधारणा के अनुरूप ही है। यदि हम शैक्षिक तकनीक को श्रव्य दृश्य साधनों के रूप में लेते हैं तो इसका क्षेत्र शिक्षा में केवल श्रव्य दृश्य साधनों तक ही सीमित रहता है। यदि शैक्षिक तकनीक का तात्पर्य यदि हम अभिक्रमित अध्ययन को लेते हैं तो इसके क्षेत्र में अभिक्रमित अधिगम अध्ययन सामग्री ही आती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि शैक्षिक तकनीक का क्षेत्र काफ़ी विस्तृत है। यदि हम किसी एक पार्ट को लेकर अगर चलें तो इसका क्षेत्र सीमित है। जैसे कि श्रव्य दृश्य साधनों के रूप में, अगर श्रव्य दृश्य साधनों के रूप में लें तो श्रव्य दृश्य साधनों तक ही सीमित हो जाएगा। यदि हम अभिक्रमित अध्ययन या अभिक्रमित अनुदेशन के रूप में लें तो इसके अंतर्गत सिर्फ अभिक्रमित अधिगम अध्ययन सामग्री ही आएगी। यदि शैक्षिक तकनीक का अर्थ हम व्यवस्था उपागम के रूप में लें तो इसका क्षेत्र काफ़ी बढ़ जाता है। यह तीनों शैक्षिक तकनीक के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। आइए आगे हम लोग इस पे विस्तार पूर्वक विचार किया जाएगा। जैसा कि डेरक क्रॉन्ट्रा ने शैक्षिक तकनीक के क्षेत्र के बारे में जो बताए हैं, आगे देखते हैं। इन्होंने बताया है कि अधिगम के लक्ष्य तथा उद्देश्य चिन्हित करना, यानी कि सीखने के लक्ष्य तथा उद्देश्य चिन्हित करना, यह शैक्षिक तकनीक के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। दूसरा इन्होंने बताया है अधिगम वातावरण का नियोजन करना, याना, यानी कि सीखने के एटमॉस्फेयर, यानी कि सीखने के वातावरण को किस प्रकार नियोजित किया जाए, वो सब शैक्षिक तकनीक के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तीसरा बिंदु में इन्होंने बताया है कि विषय वस्तु की खोज करना तथा उन्हें संरचित करना, यानी कि शैक्षिक तकनीक का क्षेत्र है कि विषय वस्तु की खोज करना तथा उद-, उसे संरचित करना। अगले बिंदु में इन्होंने बताया है कि उपर्युक्त शिक्षण व्यूह रचनाओं तथा अधिगम संचार का चयन करना, अर्थात कि किस प्रकार शिक्षण के उद्देश्यों की पूर्ति हो, इसलिए शिक्षण व्यूह की रचनाओं तथा अधिगम संचार का चयन करना। पांचवा बिंदु इन्होंने बताया है तो अधिगम व्यवस्था की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करना, यानी कि अधिगम व्यवस्था किस प्रकार प्रभावशाली है और उसमें शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति किस प्रकार हो हो सकती है या हुई है, इसकी प्रभावशीलता का मूल्यांकन करना। और छठा बताया है, भविष्य में प्रभावशीलता बढ़ाने के लिए मूल्यांकन के आधार पर वांछित सूझबूझ प्राप्त करना, यानी कि भविष्य में जो मूल्यांकन किया गया प्रभावशीलता का, उसमें जो कुछ कमियां हैं उन्हें दूर करते हुए भविष्य में प्रभावशीलता बढ़ाने के लिए मूल्यांकन के आधार पर वांछित आवश्यकता अनुसार उसमें सुधार करना, ये सब जो है शैक्षिक तकनीक के क्षेत्र के अंतर्गत रौंट्रा महोदय ने रखा है। तो आपसे ये प्रश्न बनेगा, आप इसे तैयार कर लें। जैसे पूछेगा डायरेक्ट रौंट्रा ने शैक्षिक तकनीक के कितने क्षेत्र बताए हैं, तो इन्होंने छह क्षेत्र बताए हैं और इन छह क्षेत्रों का नाम यहाँ पे मैं बताया हूँ, आप इसे देख लें। आइए अब हम लोग देखते हैं शैक्षिक तकनीकी के प्रकार, टाइप्स ऑफ Educational Technology. तो शैक्षिक तकनीकी हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर उपागम के मध्य निरंतर अंतःक्रिया है, जिसके द्वारा शिक्षा को प्रभावशीलता को बढ़ाने, शिक्षण तथा अधिगम में सुधार लाने, इनकी समस्याओं के समाधान का प्रयास किया जाता है। यानी कि जो शैक्षिक तकनीक के प्रकार की बात है, आगे हम इसे कितने प्रकार के होते हैं उन्हें देखेंगे। उससे पहले हम लोग यहाँ पे दो चीज़ क्लियर हो कि शैक्षिक तकनीकी हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर उपागम के मध्य निरंतर अंतःक्रिया है, जिसके द्वारा शिक्षा की प्रभावशीलता को बढ़ाने, शिक्षण तथा अधिगम में सुधार लाने, इनकी समस्याओं के समाधान का प्रयास किया जाता है। और आइए अब शैक्षिक तकनीक के तीन उपागम या तीन प्रमुख रूप होते हैं, कठोर शिल्प उपागम, दूसरा है मृदु शिल्प उपागम तथा तीसरा है प्रणाली उपागम। यानी कि हम लोग यहाँ देखें तो कठोर शिल्प उपागम हार्डवेयर और मृदु शिल्प उपागम जिसे हम सॉफ्टवेयर तकनीक के नाम से जानते हैं तथा प्रणाली उपागम जिसे हम सिस्टम अप्रोच के नाम से जानते हैं। ये तीन मुख्य रूप से शैक्षिक तकनीक उपागम या रूप होते हैं। तो आपसे ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी यहाँ से बनेगा इन टर्म के लिए। शैक्षिक तकनीक के तीन उपा कितने उपागम होते हैं? तो तीन उपागम। कौन कौन? तो कठोर शिल्प उपागम, मृदु शिल्प उपागम तथा प्रणाली उपागम। और इन तीनों को मिलाकर एक और प्रकार से शैक्षिक तकनीकी के प्रकारों का उल्लेख होता है। तो आप लोग शैक्षिक तकनीक के तीन उपागम को तैयार कर लेंगे, यहाँ से प्रश्न बनेगा। और इन तीनों को मिलाकर जो नई इस समय डिवाइडेशन जो प्रकार की बात हो रही है उसको देखें, इसमें है व्यवहार तकनीकी, अनुदेशन तकनीकी और शिक्षण तकनीकी। और यहाँ भी अगर शैक्षिक तकनीक के प्रकार पूछा जाए तो आप इसे कंफर्म रखें, तीन प्रकार के। यदि मृदुल, कठोर और प्रणाली उपागम आए तो वहाँ पे आप ट्रिक करेंगे, और व्यवहार तकनीकी, अनुदेशन तकनीकी और शिक्षण तकनीकी आए तो इसे ट्रिक करेंगे। और प्रकार पूछे तो तीन हैं। तो पहला जो इसमें है व्यवहार तकनीकी, इसे व्यवहार तकनीकी शैक्षिक तकनीकी क्यों कहा जाता है इसे देखा जाए तो व्यवहार तकनीकी जो पहला उपागम है, व्यवहार तकनीकी शैक्षिक तकनीकी का महत्वपूर्ण अंग है। यह इस बात पर बल देती है कि अधिगम तथा शिक्षण में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रयोग किया जाए, जिससे शिक्षण उद्देश्यों के संदर्भ में विद्यार्थी तथा शिक्षक दोनों के व्यवहार में अपेक्षित परिवर्तन हो सकें। व्यवहार तकनीकी व्यवहार में परिवर्तन लाने का प्रयास करती है। व्यवहार परिवर्तन ही अधिगम प्रक्रिया के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर जो पहला व्यवहार तकनीकी है, इसमें हम लोग शैक्षिक तकनीकी के अंतर्गत जो शिक्षा के और शिक्षण के क्षेत्र में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है वह व्यवहार तकनीक के अंतर्गत आता है। और इस व्यवहार तकनीकी में यह प्रयास किया जाता है कि वांछित परिवर्तन विद्यार्थी के अंदर हो सके। और आप जानते हैं व्यवहार परिवर्तन ही अधिगम प्रक्रिया के रूप में जाना जाता है, अर्थात कि जो अधिगम होता है वह सीखने के परिणाम स्वरूप हमारे व्यवहार में जो परिवर्तन होता है, अगर इसे व्यवहार के रूप में देखें तो हम कह सकते हैं कि यदि हम झूठ बोलना पाप है, यदि यह हम पढ़ लिए तो यह अधिगम नहीं हुआ। जब हम झूठ बोलना छोड़ देंगे, यानी कि हमारे व्यवहार में झूठ बोलना बंद हो जाएगा, उसे अधिगम कहा जाता है। तो व्यवहार तकनीकी जो है वह व्यवहार परिवर्तन यानी कि अधिगम प्रक्रिया को व्यवस्थित करती है, तो इसमें व्यवहार परिवर्तन में जोर दिया जाता है।
दूसरा देखें, इसमें अभी देखें कि एक बी एफ स्किनर ने व्यवहार तकनीक को विकसित करने में विशेष योगदान दिया है। यानी कि यदि यह पूछे शिक्षण तकनीक के व्यवहार तकनीकी पर किसका विशेष योगदान है, तो बी एफ स्किनर महोदय का है। स्किनर ने अधिगम संबंधी जो सिद्धांत दिया, कौन सा सिद्धांत दिया आप लोग पढ़ चुके होंगे, फर्स्ट सेमेस्टर में ही पढ़े होंगे आप लोग। तो स्किनर ने क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, जिसे कि सक्रिय अनुकूलन सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, का प्रतिपादन किया और उन्होंने सफ़ेद चूहों पर अपना प्रयोग किया था और उन्होंने अपने प्रयोगों द्वारा यह सिद्ध किया कि व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन किया जा सकता है। व्यवहार तकनीकों तकनीकी एक और जहां बताती है कि विद्यार्थी के व्यवहार में अपेक्षित परिवर्तन लाया जा सकता है, वहीं दूसरी ओर शिक्षक के कक्षा संबंधी व्यवहार का निरीक्षण, परीक्षण, विश्लेषण, व्याख्या तथा विकास की प्रविधियों का उल्लेख भी किया जा सकता है। व्यवहार तकनीक को प्रशिक्षण तकनीक के नाम से भी जाना जाता है। तो आप इसे देख लें, तैयार कर लें। आइए आगे दूसरा जो अनुदेशन तकनीक है, तो अनुदेशन तकनीकी अनुदेशन तकनीक में कक्षा या कक्षा के बाहर पाठ्य वस्तु को प्रस्तुत करने का वर्णन किया जाता है। यानी कि अनुदेशन तकनीक में कक्षा कक्षा के बाहर पाठ्य वस्तु को प्रस्तुत करने का वर्णन किया जाता है। अनुदेशन का अर्थ है सूचना देना। यह कार्य शिक्षक के अतिरिक्त अन्य साधनों तथा युक्तियों द्वारा भी पूरा किया जा सकता है। अनुदेशन तकनीकी हार्डवेयर उपागम पर आधारित होती है। इसके अंतर्गत tape recorder, record player, television, projector, computer आदि मशीनों पर आधारित सामग्री आती है। तो अनुदेशन तकनीक के अंतर्गत आप देख लें कि इसमें यह मुख्यतः हार्डवेयर उपागम पर आधारित होती है और जो आपका पहला जो आप देखें व्यवहार तकनीकी, वह मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। आइए इसके संबंध में जो महत्वपूर्ण कार्य किए हैं एस एम मैकमूरिन ने, उन्होंने अनुदेशन तकनीक के विषय में लिखा है कि अनुदेशन तकनीकी शिक्षण और सीखने को की संपूर्ण प्रक्रिया को विशिष्ट उद्देश्य के अनुसार डिजाइन करने, चलाने तथा उसका मूल्यांकन करने की एक क्रमबद्ध रीति है। यह शोध कार्य तथा मानवीय सीखने एवं आदान प्रदान पर आधारित है। इसमें सीखने को प्रभावपूर्ण बनाने के लिए मानवीय तथा अमानवीय साधनों का प्रयोग किया जाता है। तो यह परिभाषा जो है एस एम मैकमूरिन महोदय की है, आप लोग तैयार कर लेंगे।
अब देखें, उपर्युक्त परिभाषाओं से स्पष्ट है कि अनुदेशन तकनीक सीखने को प्रभावशील बनाने की प्रक्रिया को प्रेरित करती है। और तीसरा जो है, शिक्षण तकनीकी, शिक्षण एक सोद्देश्य प्रक्रिया है। इसका मुख्य उद्देश्य छात्र का सर्वांगीण विकास करना है, जो छात्र और शिक्षक की अंतःक्रिया द्वारा संपन्न होती है। शिक्षण के मुख्य दो तत्व होते हैं, पाठ्यवस्तु तथा संप्रेषण। शिक्षण तकनीक के अंतर्गत पाठ्यवस्तु तथा संप्रेषण दोनों तत्वों को सम्मिलित किया जाता है। यहाँ पे यह देखें कि शिक्षण तकनीक जो है उसके जो शिक्षण के उद्देश्य हैं उसमें शिक्षण तकनीकी, पाठ्यवस्तु तथा संप्रेषण दोनों को इस प्रकार सम्मिश्रण करने की बात करती है जिसके अंतर्गत शिक्षण के उद्देश्य की प्राप्ति हो सके। तो आप इन तीनों को देख लें। अब यहाँ पे अगर प्रकृति पर प्रश्न बनता है तो शिक्षण कला एवं विज्ञान दोनों हैं, अतः शिक्षण का आधार कला के साथ साथ वैज्ञानिक भी है। तो यहाँ से प्रश्न बनेगा, शिक्षण तकनीकी का की प्रकृति है, यह विज्ञान है, कला है, विज्ञान एवं कला दोनों है, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो शिक्षण विज्ञान एवं कला दोनों है। शिक्षण तकनीकी शिक्षण के नवीन विधियों के प्रयोग पर बल देती है, जिसका उद्देश्य प्रमुख रूप से शिक्षण तथा अधिगम को प्रभावशाली बनाना है। आगे हम लोग आइए अब शिक्षण तकनीकी एवं अनुदेशन तकनीक में अंतर को देख लें। यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो शिक्षण तकनीकी एवं अनुदेशन तकनीकी में निम्नलिखित अंतर है। पहला अंतर ही देख लें, शिक्षण तकनीक के जन्मदाता आई के डेविस महोदय हैं, हंट, मारिसन तथा हर्बर्ट हैं। यानी कि जो शिक्षण तकनीक है उसके जन्मदाताओं की बात करें तो उसमें I K Davis, Hunt, Morrison, Herbert, यहाँ हर्बर्ट हो गया, आप लोग देख लीजिएगा हर्बर्ट है ज, हैं, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीक के जन्मदाता ब्रूनर, रॉबर्ट ग्लेसर एवं लुम्सडेन महोदय हैं। तो इसे आप देख लेंगे। दूसरा प्रमुख अंतर जो है वह है शिक्षण तकनीक का उद्देश्य ज्ञानात्मक, भावात्मक एवं क्रियात्मक तीनों पक्षों का विकास है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी केवल ज्ञानात्मक पक्ष पर बल देती है। तो आप देख लें, शिक्षण तकनीकी ज्ञानात्मक, भावात्मक एवं क्रियात्मक तीनों पक्षों पर विकास पर जोर देती है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी केवल ज्ञानात्मक पक्ष पर विकास देती है, बल देती है। तीसरा प्रमुख अंतर है, शिक्षण तकनीकी उपागम पाठ्यवस्तु और संचार प्रणाली या उपागम है। शिक्षण तकनीकी उपागम में पाठ्यवस्तु और संचार प्रणाली उपागम है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी स्वमशीन प्रणाली या उपागम है। चौथा अंतर है, शिक्षण तकनीकी का आधार दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक, वैज्ञानिक और समाजशास्त्री है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी मनोवैज्ञानिक और वैज्ञानिक आधार लिए हुए है। पांचवा अंतर है, शिक्षण तकनीकी शिक्षण अंतःक्रिया पर बल देती है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी वैज्ञानिकता पर बल देती है। छठा अंतर है, शिक्षण तकनीकी में स्मृति बोध एवं चिंतन स्तर पर बल दिया जाता है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी स्मृति स्तर पर ही बल देती है। सातवां अंतर है, शिक्षण तकनीकी शिक्षक का स्थान प्रबंधक के रूप में लेती है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी सहायक के रूप में। आठवां और अंतिम जो अंतर है वह है शिक्षण तकनीकी सिद्धांत शिक्षण कला व सीखने का विज्ञान है। शिक्षण तकनीकी सिद्धांत शिक्षण कला व सीखने का विज्ञान है और सिद्धांत है, जबकि अनुदेशनात्मक तकनीकी इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट पर सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी कि अनुदेशनात्मक तकनीकी अदा, प्रक्रिया और प्रदा के सिद्धांत पर कार्य करती है। तो मित्रों, मैं आपको मिड टर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न के रूप में शैक्षिक तकनीकी के अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य, विशेषताएं, प्रकृति, महत्व, क्षेत्र, प्रकार और अंतर को बताए और इसके बाद और टॉपिकों को क्लियर करके मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर उपस्थित होऊंगा। आप लोग अच्छी तरीके से अपनी तैयारी करें, अभी समय है। आज इतना ही, नमस्कार।